स्वागत है आपका हमारे ऑनलाइन शिक्षण में फोर जी SCHOOL में। आज हम पढ़ने वाले हैं इयत्ता आठवीं का hindi सब्जेक्ट। तो आज आपको हम बताने वाले हैं गाना-बजाना के प्रश्न उत्तर। इसके हमने छुड़ाए हुए हैं, हल करके दिए हैं प्रश्न उत्तर, आप देख सकते हैं। अगर आपने ये पाठ पढ़ा नहीं है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको पाठ दिख जाएगा, पढ़िए, फिर से आके क्वेश्चन आंसर हल कीजिए। इसमें हमने आपको सर्वनाम का वाक्य में प्रयोग करना किस तरह किया जाता है ये समझाया है। स्वयं माध्यम में भारतीय शास्त्रीय संगीत परंपरा की जानकारी भी हमने ये क्वेश्चन भी ये प्रश्न भी हमने हल करके दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आखिरी तक बने रहिए हमारे इस वीडियो पे ताकि आपको अच्छी से रहनुमाई मिल सके या आपको अच्छे से इस पाठ के बारे में समझ आ सके। चलिए, उपयुक्त लेखन भी हमने इसमें कवर किया है। आइए देखते हैं क्वेश्चन आंसर। ये इस तरह से पाठ है, हमने पढ़ा है जो रामवृक्ष बेनीपुरी ने लिखा था। इनका गद्य पाठ था। इनके प्रस्तुत पाठ में उन्होंने विविध देशों के वाद्यों के बारे में हमें ढंग बताए थे। तो हम देखने वाले हैं इसमें इसके प्रश्न। ये आ, आपका स्वाध्याय है, पीछे जो दिया गया है इसको हमने आगे छुड़ा के आपको पूरा बताया है। आइए आगे देखते हैं छुड़ा के। पहले ये सारी चीज़ें पाठ के सर्वनाम हमने अलग से बताया है और भारतीय संगीत शास्त्र परंपरा संक्षिप्त जानकारी ये अलग से हमने आपको लिख के बताया है। आगे देखते हैं, ये आपके कुछ शब्द वाटिका है। बेताशा मतलब असमीत, मतलब कभी ख़त्म होने वाला नहीं, जो कभी कभी ख़त्म नहीं हो सकता, इस तरह से क्यों सीमित नहीं हो सकता, बेताशा। पी पूही मतलब छोटी बांसुरी जो आप देखते हैं जतरा में या फिर जो भी अलग अलग मेले लगते हैं उसमें दिखाई देगा। नरकट मतलब पतली गाढ़दार बेत। इजात मतलब खोज, मशहूर मतलब प्रसिद्ध, मुंगेरी मतलब मुठियादार लाठी, बेशी मतलब ज़्यादा और आदिवासी मतलब आकर बसने वाला। ये चीज़ यहाँ पे आपको समझनी चाहिए। आगे देखते हैं क्वेश्चंस हल। देखिए पहला प्रश्न है, सूचना के अनुसार कृतियाँ करो, संजाल पूर्ण करो। यहाँ पे आपको पूरा ये चार्ट दिया है, इसको hindi में संजाल कहते हैं। इसको आपको पूर्ण करना है मतलब पूरा करना है। पाठ में आए हुए बाजे बाजों के नाम आपको बताना है। अभी पाठ में जो जो भी आपके वाद्य आए हैं, जो भी बाजे आए हैं, उनके आपके नाम बताना है। सारंगी, ढोल, वीणा, सितार, ये हमने आपको लिख के बताया है। आइए दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नंबर दो, पाठ के आधार पर जानकारी लिखो। मरिम्बा मतलब क्या, इसके बारे में हमने आपको लिख के बताया है। यह एक मैक्सिको का काठ से निर्मित वाद्य है। इस वाद्य पर एक साथ चार चार आदमी तक बजा लेते हैं। ये उसका आंसर है। इसका आंसर है तो कुछ है, आप देख सकते हो। यह मैक्सिको का काठ से निर्मित वाद्य है। इस वाद्य पर एक एक साथ चार चार आदमी बजा तक लेते थे। मतलब यहाँ तक उसका आंसर है। दूसरा है राजा। ये चीन का प्रसिद्ध वाद्य है। एक काठ का तख्त लटका रहता है इस पर, है ना? इस पर सोलह पत्थर के टुकड़े दो पंक्तियों में सजा, सजाए रहते हैं। यहाँ तक उसका आंसर है। और एक काठी के सहारे से उसके बजाकर अलग अलग धुन यहाँ पे उससे निकाली जाती है। यहाँ पे ये समझाया है। ये आइए देखते आगे। लिखो। गाना, बाजा गाने को बना देता है, मतलब क्या बना देता है? यहाँ पे उसका आंसर भड़कदार और दिलचस्प, है ना? गाना बाजे को बना देता है भड़कदार और दिलचस्प, ये बजा दे, बना देता है। जा, जापान के तार वाले बाजे, इसमें सितार है और सारंगी, ये दो चीज़ें आपने हमने भरे उसके आंसर उत्तर। आगे देखते हैं, आइए। भाषा बिंदु में शब्द बनाओ। समान, ये उपसर्ग उपसर्ग युक्त शब्द आपको बनाना है। उसका अ लगा के हमने असमान यहाँ पे बनाया है, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो उपसर्ग युक्त मतलब आगे जो शब्द बन के अक्षर वर्ण बन के जो शब्द तैयार होते हैं उसके उपसर्ग युक्त शब्द कहते हैं। प्रत्यय युक्त शब्द जो पीछे अक्षर वर्ण लगते हैं उसके शब्द लग के जो शब्द तैयार होते हैं उसके प्रत्यय युक्त शब्द जो प्रत्यय आखिरी में। यहाँ पे ता हमने यूज करा है, समानता, यहाँ पे ता यूज करा है। आइए उपयोग करा था हमने अभी। दूसरा शब्द है सुर। सुर का हमने करा है यहाँ पे असुर, और इसका प्रत्यय शब्द बना है असुर सुरीला, है ना, सुर का सुरीला। ये दो शब्द हमने आपको आपको बना के बताए। अभी पाठों में आए सर्वनाम ढूंढकर उनका वाक्य में प्रयोग करो, ये हमने आपको अलग से छुड़ा के बताया हुआ है, वो आगे देखेंगे। आइए देखते हैं। और अपनी मातृभाषा में के समाचार पत्र दस पंक्तियों में हिंदी में अनुवाद कीजिए, ये आपको खुद करना है। और ये मैंने इसमें क्या समझा, आपने इसमें क्या समझा, इस गद्य में आपने क्या समझ में आया आपको। ये गद्य निबंध पर है। प्रस्तुत निबंध में लेखक ने कुछ देशों के वाद्यों और गायन वादन के ढंग के बारे में बताया है। ये हमको इस पाठ में समझ में आया है। अभी आगे देखते हैं, ये दो क्वेश्चन आपको बताए थे। भारतीय शास्त्रीय संगीत परंपरा की संक्षिप्त जानकारी लिखो, इसके बारे में हमने आपको आगे बताया है। ये देखिए यहाँ पे हमने सर्वनाम जो आ क्वेश्चन है, पाठ में आए सर्वनाम ढूंढकर उनका वाक्य में प्रयोग करो, ये आपको यहाँ बताया हमने। मैंने, मैं अपने काम खुद करता हूँ, ये मैं सर्वनाम हमने यूज करा है। तुम, तुम बाजार कब जाओगे, वह, वह हमेशा समय पर पाठशाला जाता है। हम, हम एक ही school में पढ़ते थे। आप चलिए आपको पाठशाला छोड़ देता हूँ।
यह यह हमारा बंगला है। कोई कमरे में कोई बैठा है, जो परिश्रम करेगा वह सफल होगा। कौन तुम्हारा कमरा कौन सा है, है ना, ये हमने कौन का सर्वनाम। वे, वे लोग चले गए, ये हमने यहाँ पे सर्वनाम आपको यूज करके बताया। पाठ में आए हुए सर्वनाम ढूंढकर आपको हमने आपको समझाने की कोशिश की है। आइए आगे देखते हैं। जो स्वयं अध्ययन का क्वेश्चन है, आपको हमने जो प्रश्न है वहाँ पे हल करने की कोशिश की है। भारतीय शास्त्रीय संगीत परंपरा की संक्षिप्त जानकारी लिखो। यहाँ पे हमने आपको लिखो, संगीत को भारतीय संस्कृति की आत्मा कहा जाता है। संगीत हमारे देश के लोगों के जीवन में रच रचा बसा है। हमारा कोई भी शुभ कार्य संगीत के बिना संपन्न नहीं होता। भारतीय शास्त्रीय संगीत का प्रारंभ वैदिक काल से भी पूर्व का है। प्राचीन काल से लेकर आज तक आते आते भारतीय शास्त्रीय संगीत में अनेक परिवर्तन परिवर्धन हुए हैं। भारतीय शास्त्रीय संगीत के इतिहास में स्वामी हरिदास, तानसेन, अमीर खुसरो आदि के नाम अमर है। इस परंपरा को तब से लेकर अब तक अनेक गुणी कलाकारों ने समृद्ध किया है और आज भी समृद्ध करते जा रहे हैं। भारतीय शास्त्रीय संगीत में दो प्रकार प्रचलित है, एक है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत और दूसरा कर्नाटकी संगीत। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत सारे देश में प्रचलित है, कर्नाटक दक्षिण भारतीय राज्यों में बहुप्रचलित है। ये उसका आंसर था। तो इसी तरह के उत्तर हम आपको अलग-अलग तरह से समझाने के लिए हमारे इस चैनल पे रोज़ अपलोड करते रहेंगे। तो आपको अगर हमारे चैनल पे बने रहना है, आपकी पढ़ाई जारी रखना है, इसकी आपको नोटिफिकेशन हासिल करना है जैसा हम वीडियो अपलोड करेंगे, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ताकि जब भी कोई हम वीडियो अपलोड करें तो आपको उसकी जानकारी पहले आपकी मोबाइल पे या आप तक पहुंच जाए डायरेक्टली, किसी लिंक का आपको इंतज़ार ना करना पड़े। तो बने रहिए हमारे इस चैनल पे।